हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया जॉब ओपनिंग लेके आया हूं जो कि है Field Sales Executive की, और Paytm कंपनी के अंदर से जो है वो ये जॉब ओपनिंग निकली हुई है जो कि pan India job opening है दोस्तों। तो इस जॉब ओपनिंग के अंदर क्या ऐसा खास है, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या है, एक अप्लाई करने की पूरी प्रोसीजर क्या होती है, ये सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने पहले कहा कि एक Field Sales Executive की जॉब है और Pan India ये जॉब है। तो दोस्तों Paytm जैसी बड़ी कंपनी के द्वारा ये जॉब, अ, यहाँ पर जो है वो आपके लिए लाया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Paytm कंपनी कौन सी है। तो Paytm जो है वो इंडिया की one of the leading companies है जो कि यहाँ पर पेमेंट प्लेटफॉर्म्स की तरह उभर करके आई हुई है। आपने हर जगह पर जो है वो Paytm के क्यूआर कोड्स वगैरह देखे होंगे जिनको स्कैन कर करके जो है वो आप पेमेंट्स कर सकते हैं, न तो केवल दुकानों के अंदर बल्कि, अ, आपके टोल प्लाजा के ऊपर भी आप इससे पेमेंट्स कर सकते हैं। इनके अलग-अलग और भी बिजनेसेस हैं जैसे कि Paytm पेमेंट्स बैंक, तो इसके अंदर आप पैसा भी डाल सकते हैं, उसका प्रॉपर आपको पासबुक वगैरह भी मिलता है। तो ऐसे बहुत सारे, अ, सर्विसेज जो हैं वो Paytm की तरफ से दिए जाते हैं। ये कंपनी जो है वो एक मल्टीनेशनल कंपनी है, ये इंडिया के अंदर भी काम करती है, कनाडा में भी काम करती है और जापान में भी काम करती है। ये कंपनी जो है वो 2010 साल में, अ, फाउंड हुई थी इंडिया के अंदर नोएडा में, और अब ये एमएनसी यानी कि मल्टीनेशनल कंपनी जो है वो बन चुकी है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको Field Sales Executive का काम, अ, करना है। और सबसे अच्छी बात मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि इसके लिए क्वालिफिकेशन जो है वो केवल 12वीं पास होना ज़रूरी है। आप अगर केवल 12वीं पास भी हैं तो भी काम चल सकता है, भले ही आप फिर, अ, 12वीं पास जो है वो आर्ट्स में से हो, कॉमर्स में से हो, साइंस में से हो, कोई फ़र्क यहाँ पर नहीं पड़ने वाला है। एक और बढ़िया बात आपको बताऊं तो वो ये है कि इसके अंदर किसी भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। आप विदाउट एक्सपीरियंस भी इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं और काम कर सकते हैं। और अच्छी बात तो मैंने पहले ही बता दी कि आप Pan India कहीं से भी इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं और अपने यहाँ से काम कर सकते हैं। इसके लिए जो है वो दो बेसिक रिक्वायरमेंट है जॉब की, वो ये है कि आपके पास टू व्हीलर और टू व्हीलर का लाइसेंस, ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कि आखिरकार सेल्स में आपको करना क्या है, Field Sales Executive को Paytm के अंदर क्या करना होगा। तो आपको जैसे पता होगा कि Paytm के बहुत सारी सर्विसेज हैं और बहुत सारे प्रोडक्ट्स भी हैं, जैसे कि एक Paytm का छोटा स्पीकर भी आता है जिसके ऊपर पहले ऊपर जो है वो क्यूआर कोड चिपकाया जाता है, और ऐसे जो छोटे-छोटे स्पीकर्स हैं वो, अ, शॉप ओनर्स को दिए जाते हैं ताकि उस क्यूआर कोड को जब भी स्कैन करके, अ, यहाँ पर पेमेंट होती है तब उस, अ, स्पीकर के थ्रू जो है वो सुनाई पड़ता है कि received payment of so and so जो भी है।
तो आपने ये कई बार सुना होगा दुकानों के अंदर। तो ऐसे प्रोडक्ट्स जो हैं वो आपको पिच करने हैं, यानी कि लोगों को तक पहुंचाने हैं, किसी भी शॉप ओनर तक पहुंचाने हैं। उस एरिया के हो सकते हैं जो कि एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं, उन तक भी नए नए प्रोडक्ट पहुंचाते रहने हैं। जैसे कि स्मार्ट क्यूआर कोड आ गया है, या अलग अलग पेमेंट के लिए आपको अलग अलग क्यूआर कोड चाहिए तो वो भी हो सकता है। आजकल Paytm के क्यूआर कोड जो हैं वो हर एक एप्लीकेशन में चल जाते हैं, तो उसके ऊपर भी आपको जा कर के शॉप ओनर्स को एजुकेट करना है कि आप हमारा क्यूआर कोड ले सकते हैं और कोई भी एप्लीकेशन के थ्रू जो है वो हमारा क्यूआर कोड स्कैन हो जाता है और पेमेंट की जा सकती है। इसी के साथ साथ Paytm के थ्रू जो है वो पेमेंट्स लेने से उनका क्या फ़ायदा होगा, ये भी आपको उनको समझाना है कि भाई क्यों आप Paytm से पैसा लें, ताकि लोगों को भी सहूलियत हो सके। आप कभी भी उसको विड्रॉ भी कर सकते हैं, डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में जाने वाले हैं। तो इस तरीके से जो है वो आपको लोगों को पिच करने हैं अपने प्रोडक्ट्स, और साथ ही साथ इस जॉब के लिए आपको लीड जनरेशन आना चाहिए। मान लीजिए आप किसी एक शॉप ओनर के पास जाते हैं और शॉप ओनर से ये कहते हैं कि हमारा ये ये प्रोडक्ट है, वो आपका प्रोडक्ट ले लेते हैं, आपकी सर्विसेज ले लेते हैं, तो आपको उनसे कम से कम दो या तीन कॉन्टैक्ट ऐसे लेने हैं जो कि और भी शॉप ओनर्स हैं जो आपका प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, आपकी सर्विसेज ले सकते हैं। तो आप उनके पास जाकर के ये कह सकते हैं कि देखिए आपके पहचान के ये ये हैं, इन्होंने भी हमारी सर्विसेज ली हुई हैं और हम उनके ही रेफरेंस से आपके पास आए हैं। ये होते हैं लीड जनरेशन्स। तो ऐसे लीड जनरेट करके ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स लाना, ये आपका काम होने वाला है। अब भैया बात करते हैं पते की कि भाई इसके अंदर पैसा कितना मिलेगा। तो यहाँ पर Paytm की तरफ से आपको सैलरी बारह हज़ार रुपये से लेकर के पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना ऑफर की गई है। इसके अंदर आपके इंसेंटिव्स वगैरह भी जुड़ सकते हैं अगर आप अच्छे तरीके से काम करते हैं और आपके थ्रू जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लीड्स जनरेट होती हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर पेमेंट भी मिल सकती है। तो सोच लीजिए दोस्तों, आप एक फ्रेशर हैं, आपने केवल बारहवीं भी पास की हुई है तो भी आप इस जॉब के अंदर आ सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पर इंग्लिश भी बहुत बढ़िया आनी चाहिए, ऐसा भी कोई शर्त नहीं है। आपको एक बेसिक लेवल की अंग्रेज़ी आ जाए तो भी बहुत है, बस आपकी सर्विसेज दिखाने के लिए कि भाई कैसे लॉगिन करते हैं, Paytm के थ्रू पेमेंट अगर लिया जाता है तो वो आपको कहाँ पर दिखता है, तो इतनी बेसिक इंग्लिश आपको आ जाए तो भी बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा आपको अगर नेटिव लैंग्वेजेस आती हैं तो ये भी बहुत बढ़िया बात हो जाएगी। तो अब हम ये बात कर लेते हैं कि भाई इसको अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों एप्लीकेशन के लिए लिंक जो है वो मेरे डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। आपको उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और उसके थ्रू जो है वो आप डायरेक्टली इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाता हूं कि अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप एप्लीकेशन को खोलेंगे आपको जो है वो आपका मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर को डालने के बाद आपको एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर वेरीफाई होने के बाद कुछ इस तरीके का जो है वो आपके सामने इंटरफेस खुल जाएगा, जिसके अंदर आपको यहाँ पर एक बस लैंग्वेज चूज़ करनी है कि कौन से लैंग्वेज में आप आ, सारा कंटेंट देखना चाहते हैं। यहाँ पर बहुत सारे इंडियन लैंग्वेजेस का भी सपोर्ट है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। फिर आपको जो है वो नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद जो है वो आपको आपका एक बेसिक कार्ड बनाना होता है, एक विजिटिंग कार्ड जैसा आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो है वो आपको बस आपका नाम लिखना है, तो मैं भी अपना नाम लिख लेता हूँ। उसके बाद आपको आपकी सिटी डालनी है, तो मैं अभी यहाँ पर दिल्ली डाल रहा हूँ। उसके बाद आपको जो है वो आपका एरिया चूज़ करना है। इसके बाद आपको आपका जेंडर चूज़ कर लेना है और सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपसे ये पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास कोई एक्सपीरियंस है। तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो येस पे क्लिक कीजिए, नहीं है तो नो पे क्लिक कर दीजिए। तो अगर आप येस पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको जो है वो टोटल वर्क एक्सपीरियंस पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर मैंने टोटल वर्क एक्सपीरियंस डाल दिया है और यहाँ पर जॉब टाइटल डालना है कि अगर आपने काम किया है तो आ, कौन से ओहदे पर आपने काम किया है। और सारी डिटेल्स भरने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब आपको जो है वो एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पर भरने होंगे। ये हो गया। उसके बाद जो है वो नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है सिंपली। अब आपको ये पूछा जा रहा है कि आप कौन से जॉब्स को सर्च कर रहे हैं। तो यहाँ पर business development, sales, field work, marketing जो भी है वो आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं और यहाँ पर डन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो अभी ये आपको जो है वो फोटोग्राफ वगैरह अपलोड करने के लिए कह रहा है, ये ना भी करे तो भी चलता है। स्किप फॉर नाउ करेंगे और सी जॉब्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको मैं दिखाता हूं कि ये जॉब ओपनिंग को कैसे अप्लाई करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं field sales executive male Paytm. तो दोस्तों ये जॉब ओपनिंग जो है वो केवल मेल्स के लिए है, ये फीमेल्स के लिए नहीं है। यहाँ पर आप जॉब की रिक्वायरमेंट्स देख सकते हैं। तो टू व्हीलर का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, टू व्हीलर व्हीकल होना चाहिए, लीड जनरेशन आना चाहिए। आपको जॉब डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पर दिख सकता है कि आपको जो है वो उनके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को सेल करना है आपके गिवन एरिया के अंदर, और साथ ही साथ नए कस्टमर्स को भी लाना है ऑन बोर्ड। टाइमिंग्स भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े छः बजे तक की आपकी यहाँ पर टाइमिंग है, जो कि मंडे टू सैटरडे आपको काम करना पड़ेगा। और ये बाकी सारी ही चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब फाइनल बात कि अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई फॉर द जॉब, तो इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपकी एक छोटी सी टेस्ट ली जा रही है, कुछ भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है इसके अंदर। ये देखिए, which of the following do you have, please select yes और नो फॉर ऑल ऑप्शंस। तो यहाँ पर ऑब्वियसली ये दो चीज़ें जो है वो उनकी रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पर येस येस कर देंगे।
अब आपका जो है वो इंग्लिश का टेस्ट किया जा रहा है, तो इंग्लिश जो है वो बेसिक लेवल की ही उनको चाहिए, लेकिन बेसिक लेवल की इंग्लिश आपकी कैसी है ये भी वो टेस्ट ज़रूर करेंगे। तो देखिए पूछा जा रहा है what is the meaning of this sentence, do you have experience. तो इस सेंटेंस का मतलब क्या है? They are asking the meaning of experience, they are telling that they have experience, they are telling that it was a good experience, और they are asking if you have a work experience. तो ऑब्वियसली लास्ट वाला जो है वो सही है, इसके ऊपर मैंने टिक मार्क यानी कि क्लिक कर दिया और उसके बाद ये जो एरो है एरो के ऊपर क्लिक कर दिया। अगली चीज देखिए आपको पूछी जा रही है what is the meaning of this sentence, the train starts from Delhi. तो the train has been cancelled today, the train starting point is Delhi, the train starting point is not in Delhi, the train final stop is in Delhi. तो पूछा आपसे ये जा रहा है कि दिल्ली से ट्रेन स्टार्ट होती है, इसका मतलब क्या है, या इनमें से कौन सा सेंटेंस यहाँ पर फिट बैठता है या उसका मतलब क्या है। तो obviously the train starting point is Delhi, यही आप यहाँ पर टाइप करेंगे और आगे बढ़ा देंगे। अब यहाँ पर जो है वो बेसिक टेस्ट में आपको दिखा जरूर रहा हूँ, लेकिन हर एक बंदे को जो है वो सवाल अलग-अलग आ सकते हैं। तो बेसिक इंग्लिश आपकी सही होनी चाहिए, सोच समझ करके जवाब दीजिए, इसके लिए कोई टाइम लिमिट नहीं होती है। आप सोचिए समझिए, उसके बाद जो है वो यहाँ पर जवाब दीजिए। अब आपकी जो स्किल्स हैं वो चूज यहाँ पर देखी जा रही है, चूज की जा रही है। What is the way to do lead generation, lead generation करने के लिए क्या करना चाहिए? मैन्युफैक्चरिंग यानी कि उत्पादन करना चाहिए, not hiring a sales person यानी कि सेल्स पर्सन को हायर नहीं करना चाहिए, काम पर नहीं रखना चाहिए, not talking about benefits of product and service यानी कि आपके प्रोडक्ट और सर्विस के बारे में कुछ मत बोले, या रेफरल्स कॉलिंग डिजिटल मीडिया यानी कि किसी का रेफरेंस लेकर के कॉल करना, उनको प्रोडक्ट पिच करना, सोशल मीडिया के ऊपर प्रमोशन करना, क्या इससे लीड जनरेशन हो सकता है? तो ऑब्वियसली लास्ट वाला जो जवाब है वो बिल्कुल सही है, इसके ऊपर आपने टिक मार्क लगा देना है। अब आखिरी सवाल आपसे पूछा जा रहा है जो कि है which activities will not help in lead generation, यानी कि इनमें से कौन सी ऐसी एक्टिविटीज हैं जो कि लीड जनरेशन के लिए काम में नहीं आएंगी। तो removing all the social media pages of the business यानी कि बिजनेस के सारे सोशल मीडिया पेजेस को जो है वो हटा दीजिए, डिलीट कर दीजिए। Motivating current buyers to refer their funds, sending promotional SMSs, having a call back from a website. तो आपको पूछा यह गया है कि इनमें से कौन सी एक्टिविटी आपकी लीड जनरेशन को हानिकारक है या लीड जनरेशन उससे नहीं हो पाएगा। तो ऑब्वियसली पहला वाला जवाब बिल्कुल सही है और ये लास्ट वाला सवाल था। अब आपको सिंपली यहाँ पर टैप कर देना है ग्रीन के ऊपर और ये आपकी टेस्ट जो है वो पास हो चुकी है।
यहाँ पर अंडरस्टूड कर देना है। और अब एकदम लास्ट की स्टेप है जो कि है कॉल द एचआर, यानी कि आपको एचआर को कॉल करना है और उनके साथ इंटरव्यू बस फिक्स कर देना है। एचआर हो सकते हैं कि आपको एक दो सवाल पूछे कि भाई आपका क्या एक्सपीरियंस है, अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो आपकी पढ़ाई कहाँ तक हुई है, और बाकी आपने जो टेस्ट यहाँ पर दी है उसका रिजल्ट वो वैसे भी देख सकते हैं। और उसके बाद जो है वो आप दोनों मिलकर के जो है वो एक इंटरव्यू की तारीख तय करेंगे और आपका इंटरव्यू हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है वो आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। कोई सवाल है आपके तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप पूछ सकते हैं।